Hello students, welcome to our channel Shweta Study Point. Students, आज का हमारा टॉपिक है अपराध के कारण। आज के हमारे इस वीडियो में हम अपराध के कारणों के विषय में जानेंगे। तो आइए जानते हैं इस विषय में। अधिकांश विद्वानों का यह मानना है कि अपराध के लिए मुख्य रूप से व्यक्तिगत जैविकीय कारण, मनोवैज्ञानिक कारण व भौगोलिक कारण उत्तरदायी हैं। आइए जानते हैं व्यक्तिगत जैविकीय कारण के विषय में। अधिकांश विद्वानों द्वारा व्यक्ति की आयु, लिंग, बौद्धिक स्तर, शैक्षणिक स्थिति तथा सामाजिक आर्थिक स्थिति जैसे अनेक व्यक्तिगत व जैविकीय कारण अपराध के लिए उत्तरदायी बताए गए हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो अधिकतर विद्वान व्यक्ति की आयु, लिंग, बौद्धिक स्तर, शैक्षणिक स्थिति तथा सामाजिक आर्थिक स्थिति जैसे अनेक व्यक्तिगत व जैविकीय कारण को अपराध के बढ़ने का कारण मानते हैं, जिनमें से प्रमुख इस प्रकार हैं। अधिकांश विद्वानों का यह कथन है कि यदि आयु की दृष्टि से देखा जाए तो 17 वर्ष से 24 वर्ष के बीच की आयु में अपराध तीव्र गति से किए जाते हैं। गंभीर अपराध 20 से 26 वर्ष की आयु में अधिक होते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो अधिकतर विद्वानों का यह मानना है कि यदि आयु की दृष्टि से देखें तो 17 वर्ष से 24 वर्ष के बीच की आयु में अपराध तेज गति से किए जाते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि ज़्यादातर अपराधी छोटी उम्र से ही अपराध करना प्रारंभ कर देते हैं। जो अपराधी छोटी उम्र से ही छोटे-छोटे अपराध करना आरंभ कर देते हैं, वही अपराधी आगे चलकर गंभीर आपराधिक क्रिया को अंजाम देते हैं। अर्थात इसी प्रकार के अपराधी आगे चलकर गंभीर अपराध करते हैं। अमेरिकी समाज में हुए अध्ययनों से हमें अपराध की प्रकृति और आयु में संबंध देखने को मिलता है। अधिकतर विद्वानों का यह मानना है कि अपराध की दर महिलाओं की अपेक्षा पुरुषों में अधिक होती है। इन विद्वानों का यह मानना है कि पुरुषों का स्वभाव अधिक आक्रामक होता है। इनका यह मानना है कि घर से बाहर रहने के कारण पुरुषों को उच्छृंखलता का अवसर अधिक मिलता है तथा उन पर कार्यभार होने के कारण मानसिक तनाव अधिक पाया जाता है। दूसरे शब्दों में कहें तो इन विद्वानों का यह मानना है कि अपराध की दर महिलाओं की अपेक्षा पुरुषों में अधिक पाई जाती है। दूसरे शब्दों में कहें तो महिलाओं की अपेक्षा पुरुष अधिक आपराधिक प्रवृत्ति के होते हैं, क्योंकि पुरुष पूरा दिन घर से बाहर रहते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप उन्हें निरंकुशता का अवसर अधिक मिलता है और इसके साथ ही पुरुषों पर कार्यभार अधिक होने के कारण उन्हें मानसिक तनाव अत्यधिक होता है, जिसके कारण पुरुषों का स्वभाव आक्रामक हो जाता है। अधिकांश विद्वानों का यह मानना है कि व्यक्ति का कोई शारीरिक दोष भी कई बार अपराध का एक कारण बन जाता है। कहने का तात्पर्य यह है कि अधिकतर विद्वान यह मानते हैं कि व्यक्ति अपने शारीरिक दोष के कारण भी कई बार अपराध कर बैठता है।
बोरिंग ने अपने अध्ययन द्वारा यह बताया है कि अंग्रेज अपराधी कद में छोटे व वजन में कम होते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो इनका यह मानना है कि यदि शारीरिक विकास आयु के अनुसार अत्यधिक है अथवा अत्यधिक अल्प विकसित है तो भी व्यक्ति में अपराधी प्रवृत्ति अधिक देखने को मिलती है। वंशानुक्रमण भी अपराध का एक कारण है। दूसरे शब्दों में कहें तो अधिकांश विद्वानों का यह मानना है कि वंशानुक्रमण के कारण भी व्यक्ति अपराध करता है। इनका यह मानना है कि बच्चा जन्म से ही अपराधी प्रवृत्तियां लेकर आता है। लोम्ब्रोसो, गैरोफेलो, फेरी इत्यादि विद्वानों ने अपने अध्ययनों द्वारा अपराध में वंशानुक्रमण का महत्व स्पष्ट किया है। आइए अब जानते हैं अपराध के मनोवैज्ञानिक कारण के विषय में। अधिकांश विद्वानों का यह कथन है कि मानसिक दुर्बलता या बुद्धिहीनता भी अपराध का कारण हो सकता है। दूसरे शब्दों में कहें तो इन विद्वानों का यह मानना है कि मानसिक दुर्बलता के कारण या फिर बुद्धिहीनता के कारण भी व्यक्ति अपराध कर सकता है, क्योंकि ऐसे व्यक्ति अच्छे और बुरे कार्यों में अंतर नहीं कर सकते। इस प्रकार के व्यक्ति अच्छे और बुरे कार्य में अंतर करने में सक्षम नहीं होते। गोडार्ड ने मानसिक दुर्बलता को अपराध का प्रमुख कारण बताया है। अधिकांश विद्वान संवेगात्मक अस्थिरता व संघर्ष को भी अपराध का एक प्रमुख कारण मानते हैं। इन विद्वानों का यह मानना है कि व्यक्ति संवेगात्मक तनाव को दूर करने के लिए भी अपराध करते हैं। हीले तथा ब्रोनर ने अपने अध्ययन द्वारा बताया है कि इक्यानवे प्रतिशत अपराधी अपनी हीनता की भावना को दूर करने के लिए अपराध करते हैं। इन विद्वानों का यह कथन है कि अपराध भी एक संवेग है। बर्ट ने भी असंतुलन तथा अस्थिरता पर बल दिया है, अर्थात बर्ट के अनुसार भी असंतुलन तथा अस्थिरता अपराध का एक प्रमुख कारण है। अधिकांश विद्वानों का यह मानना है कि अनेक मानसिक बीमारियां भी अपराधी प्रवृत्ति को प्रोत्साहन देती हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो इन विद्वानों का यह मानना है कि अनेक प्रकार की मानसिक बीमारियां भी व्यक्ति को अपराध करने के लिए प्रेरित करती हैं। अमेरिका की राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य समिति के अनुसार 77 प्रतिशत कैदी किसी न किसी रूप में मानसिक रोग से पीड़ित थे। यह अध्ययन 34 जेलों के अपराधियों के मानसिक विश्लेषण पर आधारित था। आइए अब जानते हैं अपराध के भौगोलिक कारण के विषय में। अधिकांश विद्वानों का यह मानना है कि भौगोलिक कारणों का भी अपराध को प्रोत्साहन देने में महत्वपूर्ण स्थान है। अर्थात इन विद्वानों का यह मानना है कि भौगोलिक कारण भी व्यक्ति को अपराध करने के लिए प्रेरित करते हैं या उत्तेजित करते हैं।
इन विद्वानों का यह कथन है कि जलवायु, धरातल, ऋतु तथा मौसम के अनुसार अपराध की दरें घटने या बढ़ने संबंधी अध्ययन हमारे सामने आए हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो इन विद्वानों का यह कथन है कि जलवायु, धरातल, ऋतु तथा मौसम के अनुसार अपराध की दरें घटती या बढ़ती रहती हैं। इन विद्वानों का यह मानना है कि समतल क्षेत्र वाले भागों में बलात्कार की संख्या अधिक होती है, परंतु संपत्ति के विरुद्ध अपराध कम होते हैं, जबकि अनेक गर्म जलवायु वाले क्षेत्रों में व्यक्ति के विरुद्ध अपराध तथा ठंडे देशों में संपत्ति के विरुद्ध अपराध अधिक होने के निष्कर्ष निकाले गए हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो इन विद्वानों का यह मानना है कि जिस क्षेत्र की जलवायु गर्म होती है उस क्षेत्र में व्यक्ति के विरुद्ध अपराध अधिक होते हैं, जबकि इसके विपरीत ठंडे देशों में संपत्ति के विरुद्ध अपराधों की संख्या अधिक पाई जाती है। एक अन्य समाजशास्त्री क्वेटलेट का यह कथन है कि अपराध का प्रमुख संबंध जलवायु से है। दूसरे शब्दों में कहें तो क्वेटलेट यह मानते हैं कि अपराध जलवायु से संबंधित होता है। इनका यह मानना है कि जलवायु तथा मौसम में परिवर्तन होने के साथ ही साथ अपराध में भी परिवर्तन देखने को मिलता है। इस विवेचन से यह स्पष्ट हो जाता है कि अपराध का कोई एक कारण नहीं है, अपितु हो सकता है कि एक ही अपराध के पीछे एक से अधिक कारण हो। दूसरे शब्दों में कहें तो इन सभी बातों से यह स्पष्ट हो जाता है कि किसी भी अपराध के पीछे कोई एक कारण नहीं होता, किंतु इसके विपरीत यह अवश्य हो सकता है कि एक अपराध के पीछे एक से अधिक कारण हो। आपराधिक कारणों में व्यक्तिगत, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक एवं राजनीतिक कारणों का भरपूर सहयोग रहता है। स्टूडेंट्स, ये थी जानकारी अपराध के कारणों के विषय में। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि आपको मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशंस मिल सके।